अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने ज़मान में रखे और हम सबको हज का महीना बहुत बहुत मुबारक हो। आज मैं आपके साथ एक नेक डिज़ाइन शेयर करूंगी जिसमें मैं ये लेस और तिल्ले का भी यूज़ करूंगी। ये मेरे पास प्रिंटेड सूट है जिसकी फ्रंट साइड पर सिर्फ ये वाला प्रिंट है और ये इसका नीचे बॉर्डर बना हुआ है। ये मैं राउंड नेक बनाऊंगी स्लिट के साथ और साथ में इसकी साइडों पर ये लेस लगाऊंगी जिसकी मैंने गले की कटिंग कर ली हुई है। अभी मैं आपको इसकी मेजरमेंट बता दूंगी। इसको मैंने स्लिट को थोड़ा सा ओपन भी रखना है, लेकिन ये मैं एक अलग तरीके से इसे तैयार करूँगी। इकट्ठा भी मैं बना सकती थी, मगर जो मैंने पैटर्न इसके ऊपर ड्रॉ किया है तो वो राउंड के साथ जो अगर मैं पट्टी की कटिंग करती तो वो सही शेप ना आती। ये मैंने एक पैटर्न की कटिंग की है जो हाफ इंच से ज़्यादा है चौड़ाई में और लंबाई में डेढ़ इंच है। और ये मेरी पट्टियाँ और गले की चौड़ाई जो है वो मेरे पास एक एक इंच की है और इस पट्टी की जो लेंथ है वो मेरे पास तेरह इंच है, जो मेरी तैयार होकर बारह इंच की रह जाएगी। और गले की चौड़ाई जो है वो मैंने साढ़े तीन इंच रखी है और साढ़े पाँच इंच मैंने इसकी गहराई रखी है। ये थोड़ा सा बॉट नेक की शेप में आ जाएगा। इसको मैं पत्ती को ऐसे ही इसके ऊपर रख के तो मैं इसके सेंटर में रख के तो इसको इसके कोने से कोना मिला के तो इसे मैं ड्रॉ करती जाऊंगी। सिर्फ मैं इसके ऊपर सिर्फ एक ही ये ड्रॉ करूंगी लाइन जो है इसकी, बाकी मैं अंदाजे के साथ ही सिलाइयाँ लगा लूँगी। लेकिन मैं पहली इसकी ये सारे के ऊपर ड्रॉ करके तो आपको बताऊंगी। तिल्ले को जो है वो मैंने फिरकी में भरा है और ऊपर मैंने इसके सिंपल धागा डाला है, क्योंकि मुझे ये बुकरम के ऊपर ड्रॉ करना था और सीधी साइड के ऊपर मैंने ये पैटर्न बनाना था, इसलिए मैंने तिल्ले को फिरकी में भरा है इसके। और मैं इसकी ऐसे ही ये एक एक लाइन लगाती जाऊंगी जिग जैग की तरह। सबसे पहले नए देखने वाले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक भी ज़रूर किया करें और साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। ये देखिए, मैं उसी के ऊपर ये मैं ड्रॉ करती लाइन लगाती जा रही हूँ तिल्ले की। ऐसे ही मैं इसे सारे को ये देखें तैयार कर लूँगी। अब मैं इसके सेंटर में एक एक लाइन और लगा लूँगी ताकि ये हमारे पास पैटर्न जो है ये एक अच्छा सा तैयार हो जाए। अब मैं इसके अंदर अंदर एक और सिलाई लगाऊंगी। ये मैं आपको दिखा रही हूँ सिर्फ कि मैं ऐसे इसके अंदर अंदर एक और सिलाई लगाऊंगी, बाकी मैं वैसे ही सिलाइयाँ लगा लूँगी। वो तो आप अंदाजे से भी लगा सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी तरह समझ आ रही होगी जो मैं आपको समझाना चाह रही हूँ।
ऐसे ही बिल्कुल इसी तरीके से मैं ये सारी सिलाइयाँ रिपीट करूँगी और मेरा डिज़ाइन जो है वो तैयार हो जाएगा। जो राउंड नेक है उसके ऊपर भी हमने ऐसे ही पैटर्न को तैयार करना है और एक प्यारा सा डिज़ाइन तैयार हो जाएगा। ये देखें, ये एक साइड से देखें और ये दूसरा देखें, ऐसे ही मैं बाकी भी सारा तैयार कर लूँगी। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है बना हुआ। अब हम गले की तैयारी करते हैं जो हमने बनाना है शर्ट के ऊपर। इसको मैंने इसकी अच्छी तरह फोल्डिंग कर ली हुई है। ये मैंने एक वी सी इसकी कटिंग की है। ये गले के सेंटर का हिस्सा है जो मैं इसके ऊपर रख के मार्किंग करके तो मैं इसकी कटिंग करूँगी शर्ट के ऊपर रख के। ये मैंने इसके साथ साथ एक लाइन ड्रॉ कर ली है, लेकिन मैं सिलाई का मार्जिन छोड़ के इसकी कटिंग करूँगी। पहले हम इसके ऊपर ये जो मैंने वी स्लिट बनाई है ये कटिंग करूँगी। इसको मैंने बहुत छोटा सा, आपको आप देख रहे हैं कि मैंने इसको बहुत छोटा सा तैयार किया है, ढाई इंच का है तकरीबन, और इसकी खुलाई जो सेंटर से है वो एक इंच से कम है। बहुत आसान और सिंपल सा गला है। अगर आपने तिल्ले का ये पैटर्न ना बनाना हो तो आप इसको एक साथ भी कटिंग कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये पैटर्न तैयार करने की वजह से इस सारी चीज़ें ये अलग अलग कटिंग करनी पड़ी। अब मैं इसके ऊपर जैसे हम पट्टी लगाते हैं वही लगा दूँगी। ये मैं इसको एक रफ सिलाई लगा दूँ ताकि ये हमें तंग ना करे पट्टियाँ लगाते हुए और ना ही जोल आए इसमें। मैं इसकी सिर्फ अभी एक एक ही सिलाई लगाऊंगी और इसका गला जो है वो तैयार करूँगी। पहले मैं ये पट्टियाँ लगा लूँ, फिर मैं इसकी गले की सिलाई लगाऊंगी और फिर हम इसमें जो लैस लगाएंगे बाद में हम इसकी साइड की सिलाई लगाएंगे। आप चाहें तो इसे गम भी लगा सकते हैं। दूसरी साइड की भी मैं ऐसे ही लगा लूँगी। ये हमारी दोनों साइडों की लग गई है। अब हम इसका गला तैयार करेंगे। नीचे से हमने इसको एक बराबर फोल्ड कर दिया है। एक्स्ट्रा कपड़े की हम कटिंग कर देंगे। ये मैंने सेंटर से गले को कटिंग कर लिया हुआ है।
सीधी साइड पर हम इसको पलट देंगे, उल्टी साइड से लगा के तो सीधी साइड पर। बिल्कुल इसके किनारे के साथ साथ बुकरम के सिलाई लगाएँ। दोनों साइडें ऐसे ही तैयार कर लें। छोटे छोटे से कट लगाएँगे, सिलाई ना कटे, ताकि इसकी फोल्डिंग अच्छी तरह से हो जाए। मैं इसको अच्छी तरह प्रेस कर लूँगी। अब मैं इसकी किनारे की सिलाई लगाऊँगी इसको नीट करने के लिए। और यहाँ से इसको पक्का कर लें अच्छी तरह सिलाई को। दोनों साइडों पर ऐसे ही सिलाई लगा के इसको पक्का कर लें। अब इसके साथ हम लेस लगाते जाएँगे और इसे नीट करके एक सिलाई लगाते जाएँगे। ये टिश्यू के ऊपर बनी हुई लेस है, जो इसमें घुमाते हुए हम थोड़ी थोड़ी सी चुनट इसमें डालेंगे छोटी छोटी सी बारीक सी चुटकी सी एक, ये देखें, ऐसे ताकि ये हमारी राउंड में अच्छी तरह से घूम जाए, आराम से ही हमें तंगी ना हो। बस ये एक दो जगह पर ही चुटकी आएगी इसके। ये मैं इसे एक साथ भी इस गले को बना सकती थी, ये मैंने बार बार आपको इसलिए रिपीट करके बता रही हूँ कि मैंने इसके ऊपर ये तिल्ले वाला पैटर्न बनाना था, इसीलिए मुझे ये इसको अलग अलग कटिंग करनी पड़ी। यहाँ पर हम एक लेस को कट लगाएँगे और इसे आराम से फोल्ड कर लेंगे। नीचे से आप इसको सेट करते जाएँ कि इसमें झोल ना आए। ये सारे गले में मैं ऐसे ही इसके लगा लूँगी चारों तरफ। दूसरी साइड पर ऐसे ही लगाएँगे।
ये हमारा नेक डिज़ाइन तैयार है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है और बहुत ही प्यारा लग रहा है। सिंपल सा ड्रेस हमारा बहुत ही प्यारा सा तैयार हो गया है। उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी, मेरा ये गले का बताने का, समझाने का तरीका अच्छा लगा होगा। मिलेंगे फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।